छपड़ा में सबसे ज़्यादा अपराग और जहरीली सराग से सेंग्रों लोगों के मौँ अपराधियों का मनोबल वरहा जाती ये उनमाद पैदा कर रहा है आज उसके विरोद में हम लोग बैटे हैं और जब तक सहरीली सराग से मरे लोगों को मौअबजा अपराधियों की गोली से मरे हुए लोगों को न्याय और मौअबजा नहीं मिलेगा ये आंदोलन सरक से सदन तक जाएगी चपरा के माजी मौबारक पूर में युवकों की हत्या के मामला दिन बदिन तूल पकड़ता ही जा रहा है मौबारक पूर हत्यकान को लेकर सियासी कल्यारों में भी अब हल्चल शुरू हो गई है इसके मद्दे नज़र भाष्पा दौरा शुयर के नगरपल का चोक पर एक दिबसिय धरने का योजन किया गया धरने के दौरा निता प्रतिपक्ष विजया चोधरी बिहार सरकार और मुख्यमंत्री पर जम कर बरसे पूरी तरह से अरजक्ता का वाता बरनुत्पन हो गया है और छपड़ा में सब से जादा अपराग और जहरीली सराब से सेंग्रों के मौँ अपराधियों का मनोबल वरहा जातिय उनुमात पैदा कर रहा है और परसासन का सासन के अंदर से संरक्षन कहीं न कहें अपराधियों के गत्राफ को बढ़ा रहा है आज उसके विरोध में हम लोग बैठे हैं और जब तक सहरीली सराब से मरे लोगों को मौबजा अपराधियों की गोली से मरे हो लुए लोगों को न्याय और मौबजा नहीं मिलेगा यह अंदोलन सरक से सदन तक जाएगी सरकार समय रहते पूरे वियार के अंदर बर रहे अपराध वो हर हाल में रोके आज खुन करके राधानी के अंदर जिस तरह से जटली में हुआ समस्तिपूर के अंदर जिस तरह से घटना घटित हो रहा है मुझहपरपूर में इस अरजकता के विरोध में हम लोग महाधरना का काल्ज कर्म किये हैं और सरकार अगर जो संग्यान में नहीं लेती है न्याय नहीं देती है और जहरीली सराब और प्रसासनी के रजकता में सुधार नहीं करती है तो ये मामला सदन के अंदर भी पूरी ताकत से लड़ाई हूँ तो पर सरक से सदन तक लरने के लिए ही नहीं हम लोग महामही मिराजपाल महोदय और भारत के ग्री मंत्री को हश्चेप करने की भी मांग करेंगे बेहार के अंदर पूरी तरह से जंगल राज नहीं गुंडा राज अस्थापित करने का सुन योजित सरकार का जो सोच है जातिये उनमाद के माध्धं से भै बनाने का और जातिये नरसंगार कराने का इस पर रोक लगाना जरू है। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूटीब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। ध ज्याद लेवाद।